अगर दृढ़ संकल्प हो, यानी एक पूरा कॉन्फिडेंस हो, अगर पूरा प्लानिंग हो और उस प्लानिंग को ढंग से एग्जीक्यूट किया जाए तो कोई भी टारगेट असंभव नहीं है। ये इस साल भारत के जो खेल प्रेमी हैं उन्होंने देखा और उसको महसूस भी किया। ओलंपिक एक बड़ा गेम है, लेकिन ASIAN GAMES भी बड़ा छोटा गेम नहीं होता। ASIAN GAMES में इस साल भारत के खिलाड़ियों ने 107, 107 मेडल लेके आए हैं, जो लगभग लगभग इम्पॉसिबल सा था। अगर आपने हिस्ट्री पीछे देखी होगी, पिछले 10 ASIAN GAMES को देखा होगा, तो आपने पाया होगा उस ASIAN GAMES में भी कई कई बार कई लोग कहते हैं ना ग्रोथ तो होता ही रहता है, ग्रोथ होता रहता है, बट कुछ कंट्रीज को देखिए उनका डिक्लाइन ग्रोथ है, कुछ कंट्रीज को देखिए उनका स्टैग्नेशन है, यानी रुका हुआ है, वहीं के वहीं है। हमारा भी रुका हुआ था, लेकिन पिछले कुछ सालों में जो खेल पे ध्यान दिया गया है, जो INDIA में यानी भारत हमारा जिस तरीके से आगे जा रहा है, प्रोग्रेसिव सोच के साथ, प्रोग्रेसिव प्लानिंग के साथ, एग्जीक्यूशन के साथ, गवर्नमेंट की पॉलिसीज भी सपोर्ट कर रही हैं प्लेयर्स को, उससे काफ़ी फर्क पड़ रहा है। इस पिछले 10 सालों का आज रिकॉर्ड लेके आया हूं कि कैसे हम ASIAN GAMES में अपने मेडल्स को इंक्रीज किए हैं। और ये प्लेटफॉर्म का Finance का प्लेटफॉर्म है, लेकिन इससे काफ़ी लोगों को motivation मिलता है कि कैसे हम चीज़ों को अपने फेवर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सियोल ओलंप एशियन में 37 था 1986 में मेडल्स हमारे पूरे INDIA के। 1990 बीजिंग में हुआ था, 23 मेडल्स थे, देखिए उससे नीचे आ गया। 86 से जब 90 में पहुंचे तो हम कुल मिला के 14 मेडल्स नीचे आ गए। उसके बाद हिरोशिमा में हुआ था 1994 में 23 बराबर रहा। 1998, 1994 में हिरोशिमा में था। 1998 बैंकॉक में 35 हो गया था, वहां हम बढ़े, लेकिन फिर भी 86 से दो नीचे रहे। उसके बाद 2002 में बुसान में हुआ था, बुसान में हम 36 एक बढ़े, लेकिन फिर भी 86 से नीचे रहे हैं। 2006 दोहा में हुआ था तो वहां 53 मेडल्स आए थे। 2010 में ग्वांगझू में 65 मेडल्स थे। फिर 2014 में नीचे आया, इचियोग, इचियोन था, यहाँ पे 57 थे। 2080 जकार्ता में हुआ था, 70 मेडल्स थे। और इस बार हमने सबसे लंबा ग्रोथ अभी तक की हिस्ट्री में 107 लिया है, जहाँ पे चाइना, जापान, कोरिया इन सब का दबदबा होता था और वहाँ पे हम ग्रेजुअली इन सबको बीट कर रहे हैं, क्योंकि हम हर चीज़ में आगे थे, पॉलिटिक्स में, इंटरनल जो पंगे हैं उसमें, लेकिन सबसे बड़ा देश मतलब पॉपुलेशन वाइज इस टाइम तो हो गया है और पहले भी पीछे नहीं था, एटलीस्ट चाइना को छोड़ दिया जाए तो सबसे आगे ही था, और वहाँ पे भी हम मेडल में काफ़ी पीछे होते थे। तो ये एक motivation है हम सबके लिए। मुझे लगता है कि इससे सभी लोगों को सबक लेना चाहिए कि कैसे अच्छी प्लानिंग के साथ आप ग्रेजुअली चीज़ों को बेटर करते जा सकते हैं। सो मेरा आ, मेरी मेरी तरफ से all the very best to all the players. और अब लग रहा है कि INDIA खेल में भी पूरे विश्व का, पूरे you know world का लीडरशिप करेगा, नेतृत्व करेगा एंड इससे हमें हम सबको बड़ा फ़ायदा होगा और ऑफकोर्स motivation तो मिलेगा ही मिलेगा।